त्योहारों का मौसम आ गया है तो ऐसे में मीठा खाना बनता है ना, और उसमें भी आम पड़े हों तो कहने ही क्या, यानी कि मीठा और आम एक साथ। Hello friends, मैं हूं अंजू और आपका मेरे चैनल satvik kadhai में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिना दूध की mango sevaiyan. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। उस पर हम एक नॉन स्टिक पैन रखेंगे। फिर हम 2 टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। आप घी पसंद नहीं करते तो आप इसे किसी भी वेजिटेबल ऑयल में बना सकते हैं। अब घी को हम गर्म होने देंगे। घी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें 2 टेबलस्पून कटे हुए बादाम और 2 टीस्पून काजू का डालेंगे। काजू को हमने 2 टुकड़े में कर लिया है। आप काजू को चाहें तो छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं या फिर आप साबुत भी डाल सकते हैं। अब हम इन काजू और बादाम को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, नहीं तो इनका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। आप चाहें तो इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें नारियल भी काट कर डाल सकते हैं। आप और भी कोई ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें तो डाल सकते हैं। ये देखिए बादाम और काजू गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी पैन में हम 1 कप सेवइयाँ डालेंगे। सेवइयाँ हम मोटी वाली लेंगे, जिसे हम बर्मिशली भी बोलते हैं। सेवइयों को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। सेवइयों को हम लगातार चलाते रहेंगे जिससे ये जले नहीं। अगर हम बीच में छोड़ छोड़ कर चलाएंगे तो ये फिर जल जाएगा और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। सेवइयों को हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो सेवइयाँ जल जाएंगी और सेवइयों का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। ये देखिए सेवइयाँ गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब पैन को हम फिर से गैस पे रखेंगे। अब उसी पैन में हम 2 कप पानी डालेंगे, आधा कप चीनी डालेंगे और चीनी के घुलने तक हम पानी को उबालेंगे। इसे हम चम्मच की सहायता से लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि चीनी बहुत जल्दी से जलने लगता है। ये देखिए चीनी घुल गई है और पानी भी उबलने ही वाला है। ये लीजिए पानी उबल गया। अब हम इसमें भुनी सेवइयाँ और ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे।
अब सेवइयों को हम हल्के हाथ से चला देंगे। सेवइयों में एक उबाल आने के बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे और ढककर कुक करेंगे। इन्हें तब तक कुक करेंगे जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए और ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। बीच बीच में कवर हटाकर हम सेवइयों को चला देंगे। सेवइयों का पानी सूखने लगा है। अब हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए सेवइयाँ ट्रांसपेरेंट होने लगी हैं। सेवइयाँ हल्की कच्ची हैं। इसी समय हम आधा कप मैंगो प्यूरी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद 1 मिनट तक हम इसे पकने देंगे। अगर हमने आम के पल्प को पकाया नहीं तो सेवइयाँ बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगी। 1 मिनट हो चुका है। अब हम इसमें आधा कप आम के छोटे छोटे टुकड़े डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे। इन्हें भी हम हल्के हाथों से चलाएंगे। अब ढककर फिर से हम 1 मिनट के लिए पका लेंगे। सेवइयों को हम ज़्यादा सुखाएंगे नहीं, वरना बाद में ये टाइट हो जाएंगी। सेवइयों को खाते समय आम के चंक्स जब मुंह में पड़ते हैं ना तो बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसमें मिल्क मेड भी मिला सकते हैं। अगर आपको मिल्क मेड मिलाना हो तो चीनी की मात्रा कम कर दें, वरना सेवइयाँ बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएंगी। सेवइयाँ तैयार हो चुकी हैं। हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए सेवइयाँ कितनी लच्छेदार और सुंदर लग रही हैं और खाने में भी उतनी ही टेस्टी हैं। आप इन सेवइयों को किसी भी त्यौहार पे बना सकते हैं। आप सेवइयाँ बनाकर फ्रिज में रख दें और जब भी खाने का मन हो आप निकालें और गर्म कर खा लें। आप इसे ज़्यादा मात्रा में बनाकर फ्रिज में रख दें और एक हफ्ते तक इसका आनंद लें। अब सेवइयों को हम आम के कटे हुए टुकड़ों से और ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। बिना दूध की मीठी सेवइयाँ बनकर तैयार हैं। आप भी जाइए अपने किचन में और फटाफट से सेवइयाँ बनाकर रख दीजिए। यकीन मानिए बड़े तो बड़े बच्चे भी इसे बहुत चाव से खाएंगे। ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। दोस्तों रिश्तेदारों में भी इस रेसिपी के लिंक को शेयर करें। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल पे आने वाली अगली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for watching.